Hello friends, welcome here. कैसे हैं आप सब? Hope you all are doing good. मैं फिर से आ गई आप लोगों के लिए न्यू रीडिंग लेकर। एंड आज की रीडिंग में हम लोग रिसीव करने वाले हैं साईं बाबा जी और divine angel answers for you, right. सबके लाइफ में प्रॉब्लम्स होती हैं अलग-अलग तरीके की। सभी प्रॉब्लम्स के सिनारियोज तो हम नहीं बता पाते, लेकिन साईं बाबा जी, यूनिवर्स, एंजल्स आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं, क्या गाइडेंस देना चाहते हैं, वो हम श्योरली यहाँ से रिसीव कर सकते हैं। ये एक पिकअप पाइल रीडिंग है, तो ये रीडिंग कलेक्टिव नहीं है। मैं आपको पास से पाइल दिखाती हूँ। First pile is face the pain and the second one is be assertive. आपको जोन सा पाइल, जोन सी पिक्चर, जोन से वर्ड्स ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहे हैं, आपको उसको चूज़ करना है, वहाँ से अपनी रीडिंग को देखना स्टार्ट करना है। ये रीडिंग टाइमलेस रीडिंग है, जब भी देखेंगे रेजोनेट करेगी। ये रीडिंग जनरल है, तो जितनी रेजोनेट करे उसे रखें and leave the rest. So without wasting much time, let's we start. Welcome pile number one, जिन्होंने ये ब्यूटीफुल सा card face the pain choose किया है। The pain you experience is not because of the situation but because of resisting and blocking the situation. Face it boldly. Sometime क्या होता है कि हम दुख, दुख में होते हैं, हम परेशानी में होते हैं, लेकिन हम उन चीज़ों को छप, छुपा कर, अपने दिल में दबा कर बाहर एक मुखौटा बना लेते हैं जिसमें हम ये दिखाते हैं कि हम बहुत खुश हैं। समटाइम हम उस सिचुएशन को अवॉइड करके खुद को ये तसल्ली देते हैं कि हम बहुत हैप्पी हैं। समटाइम हम इग्नोर करते हैं, समटाइम हम उस पेन से भागते हैं। तो जब हम ऐसा करते हैं तो हमारी लाइफ में पेन और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो अगर आप भी ऐसा कर रहे हैं तो आपके अंदर पावर है, आप उस पेन, पेन को फेस कर सकते हैं और बोल्डली उस सिचुएशन से बाहर निकल सकते हैं। जब तक आप रेसिस्ट करेंगे, जब तक आप अवॉइड करेंगे, इग्नोर करेंगे, तब तक सिचुएशन वर्स होती चली जाएगी और टेंशन्स इंक्रीज हो जाएंगी। तो फर्स्ट मैसेज ब्यूटीफुल सा साईं बाबा की जी की तरफ से आपके लिए ये है। अब हम चेक करते हैं कि आपके टारो कार्ड्स क्या बताते हैं। First card is death, okay, and second is the hermit. आप में से कुछ लोगों का बहुत ही कुछ हसीन कोई रिश्ता, कोई जॉब, कोई प्रोफेशन, कोई भी ऐसी चीज़ जो आपके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट थी, जिसको आपने अपनी ज़िंदगी समझा, अपनी लाइफ समझा, अपनी ईच एंड एवरीथिंग समझा, जिसके लिए आपने बहुत एफर्ट्स लगाए, चाहे वो आपकी, आ, बच्चे हों, आपके पेरेंट्स हों, आपके हस्बैंड वाइफ हों, कुछ भी हों, कोई भी ऐसा रिश्ता, कोई फ्रेंड हो, कोई लवर हो, कोई रिलेशनशिप हो, कोई, अ, कैरियर हो, सॉरी फ्रेंड्स, एकदम से कोई आ गया था, तो मैं आपको कह रही थी कि कुछ तो आपने खोया है। आप लोग सेपरेशन फेस में चल रहे हैं, नो कॉन्टैक्ट जोन में चल रहे हैं, कोई इम्पोर्टेंट रिलेशनशिप आपने खोया है, कोई इम्पोर्टेंट रिश्ता आपने खोया है। अब वो रिलेशनशिप कैसा भी हो सकता है। एंड मुझे ये भी दिखाई दे रहा है हाल फिलहाल में कोई बिग लॉस, कोई रिश्ते का लॉस, कोई मान सम्मान का लॉस, कोई फाइनेंस का लॉस, कोई कैरियर का लॉस, कोई बिजनेस का लॉस, जिसके बाद आप बहुत ही तन्हा, सैड, डिसअपॉइंटेड, अलोन फील कर रहे हैं एंड आपको लगता है जस्ट लाइक लाइफ ही ओवर हो गई है। एंड मैं आपको बता दूं कि ये कार्ड्स मुझे ये भी मैसेज दे रहे हैं कि आप ना भगवान का काफ़ी ज़्यादा सहारा ले रहे हैं। दैट मीन्स आपको एक होप है कि भगवान ही इन मुश्किल वाले हालातों से आपको बाहर निकाल सकते हैं। एंड डेफिनेटली आप लोग कॉन्फिडेंट हैं कि फ्यूचर में आपका टाइम डेफिनेटली बहुत अच्छा आने वाला है एंड इसमें आप लोग गलत नहीं हैं। ये कार्ड्स देखकर मैं भी आपको कह सकती हूँ, death is the sign of new beginning and the hermit is the sign कि जैसे जैसे आप भगवान में श्रद्धा और विश्वास रखोगे, अपने एफर्ट्स लगाओगे, हिम्मत नहीं हारोगे, मेच्योरली चीज़ों को हैंडल करोगे, डेफिनेटली इन फ्यूचर आपकी ग्रोथ होगी। अब हम देखते हैं कि बचे हुए मैसेजेस और कार्ड्स आपके लिए क्या हैं और वो आपको क्या कहना चाहते हैं। सबसे पहले साईं बाबा जी के चेक करेंगे, देन हम एंजल मैसेजेस भी चेक करेंगे। Your first card is master's will. देखिए आपके लाइफ में जो कुछ भी हो रहा है वो मास्टर्स की विल से हो रहा है, क्योंकि हर एक रज़ा में खुदा की रज़ा होती है, ये सबको पता है, राइट। अ, सुख दुख दोनों पार्ट्स हैं लाइफ के। अगर कुछ डेथ होती है तो न्यू बिगनिंग होती है, नई शुरुआत होती है। कुछ ओवर होता है तो कुछ नया रीस्टार्ट होता है। तो दिस इज़ कॉल्ड लाइफ, और ये लाइफ के सभी साइकिल्स हैं जो चलते रहते हैं। तो ज़्यादा परेशान मत होइए, जब भगवान की मर्जी इसमें है तो बहुत जल्दी जब आप इसको एक्सेप्टेंस लाएंगे, एक्सेप्ट करेंगे विद ग्रेस, डेफिनेटली आपके कुछ कर्माज हैं नेगेटिव जो रिलीज हो रहे हैं, आफ्टर डेट आपके लाइफ में सुख ही सुख है। एंड अगर ये मैसेज हम पढ़ें, whatever you are going through is happening with your master's will, go through it with a smile. तो आपको स्माइल रखना है, ग्रैटिट्यूड रखना है, ग्रेसफुल रहना है, मेच्योर रहना है, समझदार बनना है, इंडिपेंडेंट बनना है, को डिपेंडेंसी को हटा दीजिए। And next card is dreams. Friends, यहाँ पे, अ, ड्रीम्स कार्ड मुझे ये बताता है कि डिवाइन अक्सर आपको थ्रू ड्रीम्स, थ्रू, अ, या फिर मेडिटेशन के ड्यूरिंग या फिर मैनिफेस्टेशन के ड्यूरिंग आपको कुछ ना कुछ साइंस देती है, कुछ ना कुछ कम्युनिकेट करती है, आपको सिंक्रोनिसिटी होती है, तो उनको समझने की कोशिश कीजिए कि डिवाइन आपको क्या कह रही है। लिव इन द प्रेजेंट। आप में से बहुत सारे लोग पास्ट में जी रहे हैं, डिप्रेशन में जी रहे हैं, स्ट्रेस में जी रहे हैं। सो, बाबा जी का बहुत ब्यूटीफुल सा मैसेज है, tomorrow is a myth, it's always today. Tomorrow myth है और यस्टरडे में कुछ रखा नहीं है, तो ऑलवेज प्रेजेंट में जियो। अब हम चेक करते हैं एंजल्स आपको क्या मैसेजेस, क्या गाइडेंस देना चाहते हैं। Your first card is yes. अगर आप कुछ पॉजिटिव सोच रहे हो, कोई पॉजिटिव होप रख रहे हो, तो डेफिनेटली आपके लाइफ में वो सब चीज़ें होंगी, उसके लिए अभी येस है। सेकेंड, कैसे होंगी? आफ्टर सम वेट। थोड़ा वेट कीजिए, थोड़ा सब्र कीजिए, चीज़ों को, सिचुएशन को मैच्योरली हैंडल कीजिए, इम्पेशेंट ना हो, डिवाइन में ट्रस्ट रखें, प्रेजेंट में जिएं, ड्रीम्स आपके कम ट्रू होंगे, उन पर विश्वास रखिए। चीज़ों के लिए, सिचुएशन के लिए एक्सेप्टेंस लाएं। जब तक एक्सेप्टेंस नहीं लाएंगे सिचुएशन वर्स होती चली जाएगी। सो, ये थे आपके लिए डिवाइन के मैसेजेस, एंजल की गाइडेंस, साईं बाबा जी के गाइडेंस। आई होप कि आप लोगों से रेजोनेट की होगी, आपको पसंद आई होगी। फॉर मोर क्लैरिटी आप लोग पर्सनल रीडिंग्स भी बुक करा सकते हैं, वो पेड होती हैं, उनकी डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी अवेलेबल हैं। Thank you so much for watching, bye, take care. Hello friends, welcome here. जिन्होंने पाइल नंबर टू चूज़ किया है, be assertive. Being too good is not the answer, being assertive is. तो आपको पॉजिटिव रहना है, असर्टिव रहना है एंड आंख बंद करके एटलीस्ट ब्लाइंडली किसी पे ट्रस्ट नहीं करना है। इनिशियली ही आपके लिए ये गाइडेंस है। अब हम चेक करने वाले हैं कि टारो आपके लिए क्या कहते हैं, साईं बाबा जी आपको क्या संदेश देना चाहते हैं, क्या गाइडेंस देना चाहते हैं, क्या मैसेजेस देना चाहते हैं, एंजल्स आपको क्या कहना चाहते हैं। ये रीडिंग टाइमलेस है, जब भी देखेंगे रेजोनेट करेगी। ये जनरल है तो जितनी रेजोनेट करें उतनी रखें एंड ओपन माइंड के साथ इसको देखें, right. So without wasting much time देखते हैं कार्ड्स क्या कहते हैं। Your first card is knight of pentacles. Taurus, Virgo, Capricorn आप हो सकते हैं या आपका कोई करीबी। जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस की भी एनर्जी है। सेवन ऑफ सोर्ड्स। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो सिचुएशन मुझे नज़र आ रही है, कुछ लोगों के कुछ काम बहुत टाइम से अटके हैं, स्टक हैं, एक्शन नहीं आ रहा, चीज़ें रुकी हुई हैं, चीज़ें चीज़ें स्टेगनेंट हैं, सिचुएशन स्टेगनेंट है, जिसकी वजह से आप लोग बहुत परेशान हो गए हो। आप लोग उस सिचुएशन से, उस आ, उस सिचुएशन से या फिर उस परिस्थिति से निकलना चाहो भी तो भी आप निकल नहीं पा रहे हो। रह रह के आप वापस मुड़ जाते हो, दोबारा वही चीज़ें करते हो, दोबारा वहीं पे स्टक हो जाते हो और चीज़ें, सिचुएशन और लाइफ में इम्प्रूवमेंट आ ही नहीं रही। कोई एक्शन आप लेना चाहते हो या किसी और से किसी एक्शन का आप वेट कर रहे हो, दोनों ही वे से जो भी सिचुएशन है आपकी, चीज़ें स्टक हैं, चीज़ें स्टैगनेंट हैं। अगर आप सोचो कि सिचुएशन से, इस रिलेशनशिप से, इस सिनारियो से मैं मूव ऑन कर जाऊँ, तो आप मूव ऑन भी नहीं ईजिली कर पा रहे हो। समटाइम आपको ट्रस्ट इशू भी हो जाते हैं कि सामने वाला पर्सन जिसका आप वेट कर रहे हो, जिसके आप एक्शन का वेट कर रहे हो, जहाँ चीज़ें स्टेगनेंट हैं, स्टक हैं, वो ट्रस्टवर्दी है भी या नहीं। लेकिन अगेन आपका ट्रस्ट बिल्डअप होता है, अगेन आप रुक जाते हो और अगेन आपको लगता है कि चीज़ें इंप्रूव हो जाएंगी। थोड़ी सी चीज़ें चेंज होती हैं, लेकिन अगेन जो मेजर स्टेप आप अपनी लाइफ में चाहते हो वो वहाँ जाकर स्टक हो जाता है। अब वो स्टेप कोई फाइनेंस, कोई फॉरेन टूर, कोई ट्रैवल, कोई रिलेशनशिप, कमिटमेंट, कन्फेशन, मैरिज, कुछ भी हो सकता है। किसी कॉल का आप वेट कर रहे हो, किसी प्रपोजल का आप वेट कर रहे हो, किसी कॉन्ट्रैक्ट का आप वेट कर रहे हो, किसी कम्युनिकेशन का आप वेट कर रहे हो। सिचुएशन कोई भी हो, सिनारियो कोई भी हो, चीज़ें स्टक हैं, चीज़ें स्टेगनेंट हैं, मूव ऑन आप कर नहीं पाते हो एंड सिचुएशन में आप रह नहीं पा रहे हो। काफ़ी नेगेटिविटी आपके अंदर समटाइम बिल्डअप हो जाती है। अब हम चेक करेंगे कि इस, अ, इस सिचुएशन से निकलने के लिए आपको बाबा जी और एंजल्स क्या मैसेजेस, क्या गाइडेंस और क्या सुझाव देना चाहते हैं। First message is you are the universe, अहम ब्रह्मास्मि। So the card is saying explore the universe within you. Meditation करो, मेडिटेशन करो, अपना ध्यान कॉन्सेंट्रेट एक लेवल पे लाने की कोशिश करो, अपनी इंट्यूशन को सुनने की कोशिश करो, बिकॉज बहुत सारे क्वेश्चंस हैं आप लोगों के माइंड में एंड उनके आंसर्स आपको यूनिवर्स दे सकता है जो आपके ऑलरेडी अंदर है। एंड जैसे जैसे आप मेडिटेशन करोगे, कॉन्सेंट्रेट करोगे, आपको आपकी इंट्यूशन, आपके एंजल्स, आपके गार्जियन एंजल्स, आपके यूनिवर्स वो आंसर्स डेफिनेटली देंगे, राइट? एंड सेकेंड, ट्रस्ट, श्रद्धा, सब्र। देखिए, अगर आपको लगता है कि आप इस सिचुएशन से मूव ऑन नहीं कर पा रहे हैं, अगर आप मूव ऑन करने की कोशिश भी करते हैं तो दोबारा पुश बैक होता है और आप वहीं आके स्टक हो जाते हैं, तो ज़बरदस्ती किसी भी सिचुएशन में से निकलने की कोशिश करने की ज़रूरत नहीं है। जो हो रहा है अच्छे के लिए हो रहा है। ट्रस्ट रखिए, श्रद्धा रखिए, सब्र रखिए। Be patient even though you don't have the answer, wait and trust. अगर आपके पास आंसर्स नहीं हैं, बहुत कंफ्यूजन है, तो नेगेटिव सोचकर होगा कुछ नहीं, इस, इसके बजाय कि आप लोग नेगेटिव हो जाएंगे और जो चीज़ें आपकी तरफ अभी अट्रैक्ट हो रही हैं आप उनको भी डिले और पोस्टपोन कर देंगे। तो अपनी लाइफ में हैप्पीली जिए एंड जो आप अभी अचीव कर सकते हैं उनको अचीव कीजिए और जो सिचुएशन इम्प्रूव होके ही नहीं दे रही उसको टाइम पर छोड़ दीजिए। विद टाइम सब कुछ होता है। ट्रस्ट रखिए, श्रद्धा रखिए, सब्र रखिए, पेशेंस रखिए एंड आपको सभी आंसर्स मिल जाएंगे। कहते हैं टाइम हर चीज़ की दवा है। Growth, great message from Sai Baba ji. And Sai Baba ji आपको यहाँ पे कहना चाहते हैं कि आपके लाइफ में आगे ग्रोथ है और वो कैसे है, अगर आप ट्रस्ट रखते हो, पेशेंस रखते हो, श्रद्धा रखते हो, अपना कंसंट्रेशन लेवल बढ़ाते हो, अपनी इंट्यूशन को सुनते हो। Masters like parents give bitter medicine for our growth, cleansing and sorry for our own cleansing and growth. अगर हमारी क्लिनजिंग हो रही है, हमारी ग्रोथ हो रही है, तो हमें थोड़ा पेन, थोड़ा बिटर फेस करना ही पड़ेगा और वही आप लोगों की लाइफ में हो रहा है। बट इसके बाद आपकी ग्रोथ होने वाली है। अब देखते हैं एंजल्स क्या कहना चाहते हैं। रिकवरी, आपके लाइफ में कोई भी सिचुएशन है वर्स से वर्स जो स्टक है, definitely with time, with patience, with trust आपकी रिकवरी हो जाएगी। लेकिन तब तक जो चीज़ों में ग्रोथ आप अभी अचीव कर सकते हो उनको डेफिनेटली करो। किसी भी चीज़ के लिए पुश बैक या फिर अपने आप को पुल मत करो, ठीक है। जो सिचुएशन है उसको टाइम के अकॉर्डिंग छोड़ दो। जब अपने एफर्ट्स लगाने से भी चीज़ें रिकवर ना कर पाएँ तो दैट मीन्स अभी टाइम प्रॉपर नहीं है। डिवाइन टाइम अलग है, डिफरेंट है, उसके साथ चीज़ें हो जाएंगी और उसके साथ ही आंसर्स और क्लैरिटी मिलेंगे। तो अभी ज़्यादा मेहनत करने से कुछ होने वाला नहीं। जहाँ मेहनत करने से कुछ हो सकता है अभी उनमें एफर्ट्स लगाओ और अपनी ओवरऑल ग्रोथ करो। It's up to you. इस सिचुएशन को इम्प्रूव करना एंजल्स कह रहे हैं कि टोटली आप लोगों के खुद के ऊपर है। अगर आप इन गाइडेंस को, इन चीज़ों को फॉलो करते हो, बाय हार्ट पॉजिटिव रहते हो, अपनी ओवरऑल ग्रोथ पे ध्यान देते हो, पेशेंस रखते हो, सब्र रखते हो, ट्रस्ट रखते हो एंड चीज़ों को टाइम पर छोड़ देते हो जो होके नहीं दे रही, तो डेफिनेटली चीज़ें इंप्रूव होंगी, सिचुएशन रिकवर होगी, आपकी ओवरऑल ग्रोथ होगी एंड जो भी प्रॉब्लम्स हैं, जो भी आंसर्स आपको चाहिए, आप उनसे बाहर निकलोगे, आपको क्लैरिटी मिलेगी। तो ये थी जिन्होंने पाइल टू चूज़ किया उन लोगों की रीडिंग। आई होप रेजोनेट की होगी, पसंद आई होगी। अगर की है तो please like, share, comment on this video. For more clarity आप लोग पर्सनल पेड रीडिंग्स भी बुक करा सकते हैं। डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं, वो रीडिंग पेड होती हैं। Bye for now, have a good day.